तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy third semester pharmaceutical engineering में यूनिट नंबर फिफ्थ, और यूनिट नंबर फिफ्थ में आज हम कंटिन्यू करेंगे ferrous and non ferrous metal से। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कोरोजन होता क्या है, कोरोजन के प्रिवेंशन क्या है, थ्योरीज क्या है, टाइप्स क्या है, ठीक है, ये सारा हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। आज का जो आपका लेक्चर रहेगा वो रहेगा ferrous and non ferrous metal, inorganic and organic non metal and basic of material handling system. तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को ध्यान से सुनना, आपको सारा इसी लेक्चर में याद हो जाएगा।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। आज का आपका टॉपिक है classification of material for plant construction. मतलब जो भी हम इक्विपमेंट बना रहे हैं वो इक्विपमेंट कैसे मटेरियल का होना चाहिए, किस तरह का मटेरियल होना चाहिए हमारे इक्विपमेंट में। तो कई तरह के इक्विपमेंट है और कई तरह के वाइड वेराइटी ऑफ मटेरियल्स हम यूज करते हैं, like metals, non metals, metals में भी ferrous, non ferrous, non metal में ऑर्गेनिक, inorganic. तो कई तरह के मटेरियल्स को हमें यूज करना पड़ता है इक्विपमेंट के कंस्ट्रक्शन में। क्लियर है आपको? ये टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से आपको फाइव मार्क्स का, सेवन मार्क्स का, टेन मार्क्स का, फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन बनता है। अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में अलग-अलग क्वेश्चन पैटर्न होते हैं, तो आपको अपने यूनिवर्सिटीज के हिसाब से देख लेना है। जैसे आर यू एच एस में टेन मार्क्स, ए के टी यू में फाइव और आर जी पी बी में फिफ्टीन। तो इस अकॉर्डिंग आपको देख लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं classification of material for plant construction. देखो आपको यहाँ पे लिखा है मटेरियल यूज फॉर कंस्ट्रक्शन। तो हमारे इक्विपमेंट में कौन-कौन से मटेरियल यूज होते हैं। हमने स्टार्टिंग के लेक्चर में बोला था कि wide variety of material use होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा अलग-अलग तरह के मटेरियल हम यूज करते हैं हमारे इक्विपमेंट को बनाने के लिए। तो यहाँ पर आपको दे रखा है मेटल एंड नॉन मेटल। तो मेटल में आपको यहाँ पे बता रखा है ferrous and non ferrous, and non metal में आपको यहाँ पे बता रखा है ऑर्गेनिक inorganic. देखो कितना इजी है। नॉन मेटल में तो ऑर्गेनिक inorganic, ठीक है। ऑर्गेनिक में आ गया आपका रबड़ प्लास्टिक, रबड़ आप यूज करते हो, प्लास्टिक आपको पता है, तो रबड़ प्लास्टिक किस में आ गए आपके ऑर्गेनिक में।
सेकंड है inorganic, glass and glass steel. तो नाम से पता लग जाएगा, ग्लास है तो अगला ईडी लगा दो, ग्लास स्टील, ठीक है। तो inorganic में आ गया ग्लास और ग्लास स्टील, और ऑर्गेनिक में आ गया रबड़ और प्लास्टिक। तो ऑर्गेनिक को क्या करना है, आरपी करना है। लोग आरआईपी करते हैं, हम आई हटा देंगे, सिर्फ आरपी करेंगे। तो आरपी किसमें आएगा, रबड़ प्लास्टिक ऑर्गेनिक में, और inorganic में क्या आएगा, ग्लास और ग्लास स्टील। हो गया याद। अब आ जाओ मेटल में। मेटल में है दो, ferrous and non ferrous. Ferrous में आपको आएगा सी सी, ठीक है, cast iron carbon steel, C C आएगा स्टार्टिंग में, cast iron carbon steel, cast iron carbon steel, और लास्ट में स्टील है तो उठा के लिख दो स्टेनलेस स्टील, ऐसे याद रख लो, C C cast iron carbon steel, और लास्ट में एस से शुरू है तो यहाँ पे एस से शुरू होगा, stainless steel. Now non ferrous की बात करें तो एल्यूमिनियम और लेड, ये सारे मटेरियल है जो कि हमारे इक्विपमेंट को बनाने के काम आएँगे। तो नॉन मेटल में होते हैं ऑर्गेनिक inorganic, ऑर्गेनिक में आता है रबर प्लास्टिक, inorganic में आता है ग्लास और ग्लास स्टील, फिर आता है मेटल, मेटल में आता है Ferrous non ferrous, ferrous में आता है cast iron carbon steel stainless steel, non ferrous में आता है aluminium lead. Now one by one आपको यहाँ पे सारे यूजेस लिखे हुए हैं कि रबड़ कब काम लेना है, प्लास्टिक कब काम लेना है, ग्लास कब काम लेते हैं, ग्लास स्टील कब काम आता है, cast iron, carbon steel, stainless steel, aluminium, lead, सभी का यहाँ पे लिखा हुआ है। हम स्टार्ट कर रहे हैं मेटल वाले से। मेटल में हम सबसे पहले देखेंगे Ferrous, और Ferrous के अंदर तीन क्लासिफिकेशन है, कास्ट आयरन, कार्बन स्टील और स्टेनलेस स्टील। तो स्टार्ट करेंगे मेटल से। मेटल जो मटेरियल है वो किस तरह से इक्विपमेंट बनाने में काम आता है। Ferrous जो पार्ट है उसमें तीन क्लासिफिकेशन है, cast iron, carbon steel, stainless steel. तो देखते हैं सबसे पहले Ferrous. चलिए Ferrous से स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको यहाँ पे दे रखा है मेटल Ferrous. तो Ferrous जो होता है वाइडली यूज्ड होता है हमारे कंस्ट्रक्शन मटेरियल के हिसाब से। क्यों? क्योंकि ये मैकेनिकली काफी स्ट्रॉन्ग होता है, साथ ही साथ इजी अवेलेबल हो जाता है और काफी सस्ता भी होता है। तो ये जो Ferrous है हमारा मेटल Ferrous, ये वाइडली यूज्ड होता है। ये सबसे ज्यादा यूज क्यों होता है? क्योंकि ये मैकेनिकली भी स्ट्रॉन्ग है, आसानी से मिल भी जाता है और सस्ता भी होता है। तो जो सस्ता हो, आसानी से मिल जाए और मैकेनिकली स्ट्रॉन्ग भी हो, तो उसका तो हम बहुत ज्यादा यूज लेने वाले हैं। तो ये जो मेटल Ferrous होता है, ये मेटल Ferrous कई ज्यादा यूज आता है। देखो यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन में मेटल Ferrous है, ये मेटल का जो Ferrous है, ये मेटल Ferrous वाइडली यूज होता है क्योंकि ये मैकेनिकली अच्छा होता है, स्ट्रेंथ इसकी अच्छी होती है, साथ ही साथ ये इजीली अवेलेबल हो जाता है और इकोनॉमिकल होता है। क्लियर है आपको ये सब?
यहाँ पर आपको सारा लिखा हुआ है, easily available, economical, mechanically strong. ना उसके अंदर सबसे पहले हम देखने वाले हैं कास्ट आयरन। तो कास्ट आयरन क्या होता है देखो, तो देखो यहाँ पे जो भी थ्योरी लिखी है वो काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में लिखी है, आपको पढ़ते ही समझ में आ जाएगा कि कास्ट आयरन क्या होता है। It is the combination of iron with carbon content greater than 2%। Iron के साथ, आयरन का सिंबल एफ ई होता है, आयरन के साथ कार्बन को जोड़ा है और कार्बन की परसेंटेज यहाँ पर 2% से ज़्यादा है, तो उसे हम कहेंगे कास्ट आयरन। कि आयरन के साथ कार्बन जुड़ा है और कार्बन की जो कंसंट्रेशन है, कार्बन की जो परसेंट है यहाँ पर, वो 2% से ज़्यादा है। ठीक है, तो ये जो कास्ट आयरन होता है ये चीप होता है, मतलब सस्ता होता है, इजीली अवेलेबल हो जाता है, मतलब आसानी से मिल जाता है और इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो देखो कास्ट आयरन बनाने का फ़ायदा क्या है, हमने ये तो देख लिया कि कास्ट आयरन होता क्या है। अब कास्ट आयरन बनाने का फ़ायदा देख लो। जैसे मान लीजिए ये है कास्ट आयरन, ठीक है, अगर इस कास्ट आयरन पे आपने सल्फ्यूरिक एसिड भी डाल दिया ना, एच टू एस ओ फोर, वो भी कंसंट्रेटेड फॉर्म में, अगर आपने कंसंट्रेटेड फॉर्म में सल्फ्यूरिक एसिड भी इस आयरन की रोड पे डाल दिया कास्ट आयरन पे, तो भी इस कास्ट आयरन को कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि ये रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से, नाइट्रिक एसिड से, as well as dilute alkali से। It has low thermal conductivity. The main disadvantage of cast iron is hard and brittle in nature. सबसे ज़्यादा इसका बड़ा डिसएडवांटेज जो है वो है कि ये कास्ट आयरन जो है ब्रिटल नेचर का होता है और काफ़ी हार्ड होता है। ठीक है, ये इसका डिसएडवांटेज है। तो यहाँ पे कई सारी लाइंस लिखी हुई है आपको कास्ट आयरन से रिलेटेड। अब जिस नंबर पे आपको क्वेश्चन आता है, लाइक 5 मार्क्स में आता है, तो आपको ये 3-4 लाइन सफिशिएंट रहेगी, क्योंकि आपको सब में लिखना है, लाइक आपको सबको बताना है यहाँ पर। अभी तो हम Ferrous की बात कर रहे हैं, Ferrous में कास्ट आयरन की, पर आपको carbon steel, stainless steel, aluminium, lead, glass, glass steel, rubber, plastic सभी को एक्सप्लेन करना है। तो अगर 10 मार्क्स में आए तो बड़ा बड़ा लिखना सभी को, 15 मार्क्स में आए तो भी बड़ा बड़ा, पर 5 टू 7 मार्क्स में आए तो हर एक में आपको चार पांच चार पांच इंपॉर्टेंट लाइन लिखनी है। जैसे कास्ट आयरन होता क्या है और कास्ट आयरन का यूज क्या है कि उस पर कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डालो या नाइट्रिक एसिड डालो या डाइल्यूट एल्कलाई डालो, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता। और कास्ट आयरन में आयरन के साथ कार्बन की परसेंटेज 2 से ज़्यादा होती है। और कास्ट आयरन का डिसएडवांटेज ये है कि ये हार्ड होता है और ब्रिटल नेचर का होता है। तो 3-4 मेन मेन पॉइंट याद रख लो और हर में लिखना है आपको। ठीक है, now next is carbon steel. चलो चलते हैं कार्बन स्टील पे। कार्बन स्टील, कार्बन स्टील, उससे पहले ये और देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कास्ट आयरन जो है ये कहाँ पे काम आता है। जहां पर हमने वो देखा था जैकेटेड स्टीम पेन, जब मैंने आपको एवापोरेशन बताया था तो वहां पर स्टीम जैकेटेड कैटल पढ़ाया था इस तरह से।
स्टीम जैकेटेड केटल, तो वहाँ पर कास्ट आयरन काम आता है। साथ ही साथ it is used as lining material with plastic. Plastic के साथ लाइनिंग मटेरियल में भी कास्ट आयरन का रोल होता है। तो प्लास्टिक के साथ लाइनिंग मटेरियल में कास्ट आयरन का रोल होता है, साथ ही साथ स्टीम जैकेटेड पेन्स में भी कास्ट आयरन का रोल होता है। नाउ नेक्स्ट आपको दे रखा है स्टेनलेस स्टील। तो स्टेनलेस स्टील क्या होता है? It is an alloy of iron. Iron का अलॉय होता है। अब ये अलॉय क्या है? अलॉय होता है मेटल और मेटल के साथ उसका मिक्सचर, मेटल के साथ उसका मिक्सचर मतलब दो या दो से ज्यादा मेटल, उसे हम कहेंगे अलॉय। तो स्टेनलेस स्टील क्या है? It is an alloy of iron. It contain 12 to 30% chromium, 0 to 2% nickel. यहाँ पे 0 तो नहीं आएगा, शायद 0.2 आएगा, क्योंकि 0 तो क्या ही होता है। And low percentage of carbon, columbium, copper, molybdenum, selenium, niobium and titanium. ये नाम आपको याद नहीं रखने हैं, आपको दो तीन नाम याद रखने हैं कि लो परसेंटेज में लाइक कार्बन, कॉपर, मोलिब्डेनम ये भी होता है। तो आपको इतना सा बताना है स्टेनलेस स्टील क्या होता है। It is an alloy of iron, जहाँ पर 12 से 30% क्रोमियम, 0.2 से 2% निकल एंड लो परसेंटेज में कई सारे होते हैं like copper, carbon, molybdenum, titanium, कई सारे मेटल्स होते हैं। That's why it is alloy, mixture of metal. और ये वाइडली यूज्ड होते हैं इंडस्ट्रीज में। It is widely used in industries because it is heat resistant. सबसे बड़ी बात क्या है, हीट रेजिस्टेंट है और कोरोजन भी इनमें आसानी से नहीं होता, ये कोरोजन रेजिस्टेंट भी है। तो हीट रेजिस्टेंट है, कोरोजन रेजिस्टेंट है, साथ ही साथ जो स्टेनलेस स्टील होता है वो इजीली फैब्रिकेट हो जाता है, इजीली मोल्ड हो जाता है, इजीली मोल्ड हो जाता है। ठीक है, so this is stainless steel. Now next is carbon steel. देखो कार्बन स्टील क्या होता है, यहाँ पर आपको लिखा है it is an iron alloy having a low percentage of carbon content. यहाँ पर कार्बन का जो परसेंटेज होता है वो कम होता है, ये चीपेस्ट होता है जो कार्बन स्टील होता है और आसानी से ये भी फैब्रिकेट हो जाता है। तो कार्बन स्टील क्या होता है, आयरन का ऐसा एलोय होता है जहाँ पर कार्बन की कम परसेंटेज प्रेजेंट होती है, साथ ही साथ ये जो कार्बन स्टील होता है ये चीपेस्ट होता है, इजीली फैब्रिकेट हो जाता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर लिखा है it is most versatile metal used in industry. Versatile का मतलब होता है कई तरह के फंक्शन। ये कार्बन स्टील होता है ना, इसके कई तरह के फंक्शन होते हैं हमारी इंडस्ट्रीज में, कई तरह से ये यूज हम कर सकते हैं। Next is it is easily weldable and excellent ductility. Weldable का मतलब होता है यहाँ पर ज्वाइनिंग प्रॉपर्टी, ये आसानी से ज्वाइन हो जाता है और डक्टिलिटी का मतलब होता है कि यहाँ पर आप इसके थिन वायर, पतले पतले वायर्स बना सकते हो। तो यहाँ पर आपको कई सारे वर्ड्स दे रखे हैं कार्बन स्टील में कि ये आयरन का एलॉय है, यहाँ पर कार्बन कंटेंट कम होता है, ये चीपेस्ट होता है, आसानी से फैब्रिकेट मतलब मोल्ड हो जाता है, वर्सेटाइल होता है मतलब इसके कई सारे फंक्शन है, वेल्डेबल होता है मतलब इसकी ज्वाइनिंग पॉसिबल है, डक्टिलिटी अच्छी है मतलब इसको थिन वायर, पतले पतले वायर्स की फॉर्म में आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये सारा सब कुछ आपको लिखना है समझा समझा कर। तो ये तो ही आपकी Ferrous वाली बात। अब नॉन Ferrous देखेंगे जिसमें आपके हैं एल्यूमिनियम और लेड। चलिए नॉन Ferrous पे चलते हैं। नॉन Ferrous में सबसे पहले आपको दे रखा है एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम के लिए आपको लिखा है it is available in large number of alloy, aluminium is cheap and light in weight. Aluminium जो होता है सस्ता होता है और वजन में भी हल्का होता है। It has adequate mechanical strength, इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी सफिशिएंट होती है। And their maintenance and cleaning is easy. तो यहाँ पर आपको एल्यूमिनियम की तारीफ दे रखी है कि हम क्यों एल्यूमिनियम को यूज लेते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम की मैकेनिकल स्ट्रेंथ अच्छी होती है, एल्यूमिनियम जो है चीप होता है, लाइट इन वेट होता है, साथ ही साथ इसकी मेंटेनेंस और क्लीनिंग भी बड़ी आसानी से हो जाती है। थर्मल कंडक्टिविटी इसकी 60% होती है as compare to pure copper, और इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी काफी अच्छी होती है। तो यहाँ पर आपको तारीफ ही तारीफ दे रखी है कि हमें एल्यूमिनियम को क्यों यूज लेना है। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि जो एल्यूमिनियम है उसके लार्ज नंबर ऑफ एलॉयज बन सकते हैं, चीप होता है, लाइट इन वेट होता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ अच्छा है, मेंटेनेंस आसानी से हो सकती है, क्लीनिंग आसानी से हो सकती है, थर्मल कंडक्टिविटी भी अच्छी है, टेंसाइल स्ट्रेंथ भी अच्छा है, साथ ही साथ it is resistant to corrosion, corrosion से भी बचाता है। It can also use for concentrated nitric acid and acetic acid. जब कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड यूज करना हो तो आप एल्यूमिनियम यूज कर सकते हो, क्योंकि एल्यूमिनियम को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता in case of concentrated nitric acid and acetic acid. It is used in wide variety of chemical equipment, इसीलिए हम इसे wide variety of chemical equipments में यूज करते हैं। अलग-अलग जो हम इक्विपमेंट बनाते हैं वहां पर हम एल्यूमिनियम का यूज करते हैं, क्योंकि ये सारी एल्यूमिनियम में प्रॉपर्टीज मिलती है देखने को। तो आपको इसको रीड आउट कर लेना है, काफी इजी है। नेक्स्ट आपको दे रखा है लेड, और लेड को आप कम यूज करोगे क्योंकि लेड जो है पॉइजनस हो सकता है, आपके लिए पॉइजनस साबित हो सकता है। तो देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि हमें लेड का परसेंटेज कम ही रखना चाहिए। अगर हम लेड यूज कर भी रहे हैं हमारे इक्विपमेंट में तो लेड का परसेंटेज जो है हमें कम रखना चाहिए, क्योंकि लेड को ज़्यादा यूज करने से ये टॉक्सिसिटी प्रोवाइड कर सकता है।
और लेड को हम यूज क्यों करते हैं? क्योंकि ये चीप होता है। It is generally use for non food product और ये टॉक्सिसिटी प्रोवाइड कर सकता है, इसलिए इसको नॉन फूड प्रोडक्ट में हम यूज करते हैं। फूड प्रोडक्ट में हम यूज नहीं कर सकते क्योंकि फूड प्रोडक्ट अगर टॉक्सिक हो जाएगा तो हम मरने लग जाएंगे, तो फूड प्रोडक्ट में तो हम यूज कर नहीं सकते, तो it is used in non food product. तो लेड का हम ज्यादा यूज नहीं कर सकते, लिखा हुआ है यहाँ पे lead is used in less percentage. क्यों? Because in large amount it produce toxicity, it is cheap, it is generally use for non food product. बिल्कुल नॉन फूड के लिए करेंगे क्योंकि फूड वाला टॉक्सिक हो जाएगा तो फिर दिक्कत है। The addition of silver and copper make lead corrosion resistant and fatigue resistant. जब मैं लेड के साथ सिल्वर को या कॉपर को मिला दूंगा तो लेड जो है काफी अच्छा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा कोरोजन को, मतलब कोरोजन आसानी से नहीं होगी। फिर कब नहीं होगी? जब मैं लेड के साथ सिल्वर और कॉपर को मिला दूंगा। तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स आपको लिखे हुए हैं लेड से, और अदर भी होते हैं लाइक कॉपर और उसका एलोय, तो वो आपको अदर्स में दे रखा है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने देखा अभी मेटल वाला, मेटल वाले में हमने क्या देखा? Ferrous, non ferrous. Ferrous में देखा हमने cast iron, carbon steel, stainless steel. Non ferrous में हमने देखा aluminium and lead. Now we move on non metals. Non metals में है ऑर्गेनिक, inorganic. ऑर्गेनिक में है रबड़ प्लास्टिक, inorganic में है ग्लास एंड ग्लास स्टील। तो वन बाय वन सभी को देखते हैं हम। सबसे पहला है रबड़। तो रबड़ में आपको लिखा है कि रबड़ जो है एक तरह से लाइनिंग मटेरियल है, ठीक है। लाइनिंग मटेरियल मतलब जैसे आपने कुकर देखा होगा तो कुकर में यहाँ पर रबड़ लगा होता है इस तरह से, जहां से आप हाथ से उसे हटाते हो कुकर को, तो वो रबड़ इसलिए रहता है क्योंकि रबड़ आर द बैड कंडक्टर। और जब आप कुकर को हीट करोगे तो वो रबड़ में हीट नहीं आएगा क्योंकि ये बैड कंडक्टर है। तो ये लाइनिंग मटेरियल के काम आता है। तो रबड़ जो होता है वो लाइनिंग मटेरियल के काम आता है। कई तरह से होता है, लाइक लेटेक्स होता है, पॉलीसल्फाइड रबड़ होता है, कुछ सिलिकॉन रबड़ होते हैं, कुछ पॉलीयूरेथन रबड़्स आपको दे रखे हैं। तो कई तरह के रबड़ होते हैं, ठीक है। वैसे आपको इतना डिटेल में जाना नहीं है, पहले तो आपको नाम लिख देना है लेटेक्स, पॉलीसल्फाइड और सिलिकॉन, ऐसे करके आपको रबड़्स के नाम लिख देने हैं चार। उसके बाद आपको दो दो लाइन सभी के लिए लिखनी है कि जो लेटेक्स होता है वो इकोनॉमिकल होता है, ठीक है, इजीली मोल्डेबल होता है एंड अच्छा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। तो आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेना है जो आपको ठीक ठीक लगता है, सिंपल सिंपल पॉइंट वो उठा लेना है यहाँ से। जैसे पॉलीसल्फाइड रबड़, अब इसका एडवांटेज क्या है? Polysulphide moulds are very soft, बहुत सॉफ्ट होते हैं, इलास्टिक होते हैं और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। सॉफ्ट होते हैं, इलास्टिक होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। Even some have a useful life of forty years, forty years तक चल जाते हैं, चालीस साल बहुत बड़ी बात होती है।
साथ ही साथ आपको कुछ डिसएडवांटेज भी दे रखे हैं, जैसे it has an offensive smell, काफ़ी बेकार स्मेल आती है, ठीक है। और polysulphide rubber cost more than latex, latex से ज़्यादा महंगा है ये पॉलीसल्फाइड वाला। तो आपको पॉइंट्स इकट्ठे करने हैं, पॉइंट्स की फॉर्म में आंसर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट इज सिलिकॉन रबड़। तो सिलिकॉन रबड़ का क्या फायदा है? Silicone rubber has the best release property of all mould rubbers. सबसे बेस्ट प्रॉपर्टी होती है सिलिकॉन रबड़ की। यहाँ पे आपको लिखा भी है, देखो, silicone rubber has the best release property of all mould rubber. The combination of good release property and chemical resistant and heat resistant makes silicone the best choice. देखो, सिलिकॉन के जो रबड़ होते हैं वहां पर केमिकल रेजिस्टेंस होता है, हीट रेजिस्टेंस होता है। मतलब सिलिकॉन के रबड़ को ना तो केमिकल खराब कर सकता है, ना ही हीट खराब कर सकती है। सिलिकॉन के रबड़ को ना तो हीट खराब कर सकती है ना केमिकल खराब कर सकता है, ठीक है। इसलिए इसे हमें बेस्ट चॉइस बोलते हैं, बेस्ट चॉइस माना जाता है इसको, सिलिकॉन रबड़ को। अब देखो डिसएडवांटेज क्या है। सिलिकॉन रबड़ है तो अच्छा, चॉइस भी बेस्ट है और केमिकल रेजिस्टेंस भी है, हीट रेजिस्टेंस भी है, पर हाई कॉस्ट है, और हाई कॉस्ट है तो ये हमारे लिए एक डिसएडवांटेज हुआ, ठीक है। तो ऐसे करके आपको पॉलीयूरेथेन रबड़ सबके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज दे रखे हैं। नेक्स्ट आपको दे रखा है ऑर्गेनिक में रबड़ के बाद प्लास्टिक। रबड़ तो लाइनिंग मटेरियल का काम हो गया, अब प्लास्टिक का काम देखते हैं। तो प्लास्टिक दो तरह से होती है, आपने जनरली पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में, आपने जब पॉलीमर पढ़ा होगा तो वहां पर आपने पढ़ा होगा प्लास्टिक को। दो तरह से आपने प्लास्टिक पढ़ी होगी, एक पढ़ी होगी थर्मोसेटिंग और एक पढ़ी होगी थर्मोप्लास्टिक। दो तरह से पॉलीमर होते थे, थर्मोसेटिंग एंड थर्मोप्लास्टिक। ओके, तो वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहला आपको दे रखा है थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक में क्या होता है, यह एक ऐसी कंडीशन होती है जहां पर, जैसे मान लो ये प्लास्टिक है, दिस इज प्लास्टिक। अगर इस प्लास्टिक पे मैं प्रेशर लगाऊं, इस प्लास्टिक पे मैं प्रेशर लगाऊं तो इसकी जो साइज शेप है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक ऐसे प्लास्टिक होते हैं जिन पे हम हीट या फिर प्रेशर अप्लाई करें तो उन प्लास्टिक की साइज और शेप जो है चेंज हो जाती है। तो प्लास्टिक की शेप चेंज होना कब होती है, जब हम उन पे हीट और प्रेशर अप्लाई करते हैं तो प्लास्टिक की जो शेप होती है वो चेंज हो जाती है। पर जब हम उनसे हीट और प्रेशर को हटा देते हैं तो ये जो प्लास्टिक जिसकी शेप चेंज हो गई थी ये ओरिजिनल शेप में वापस आ जाता है। मतलब जैसे मान लीजिए ये कोई प्लास्टिक है, यहाँ पर सर्कल मैंने प्लास्टिक बना रखा है। अब इस प्लास्टिक पे मैंने जैसे ही हीट और प्रेशर अप्लाई किया, हीट को डेल्टा से लिख दूं मैं, हीट और प्रेशर जैसे ही मैंने अप्लाई किया तो यहाँ पर इसकी साइज कुछ इस तरह से हो गई।
बट जैसे ही मैं यहाँ से हीट को और प्रेशर को दोनों को हटा दूंगा तो ये अपने आप वापस अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। तो थर्मोप्लास्टिक ऐसे प्लास्टिक होते हैं जब उन पे आप कोई प्रेशर और हीट अप्लाई करो तो वह अपनी साइज को चेंज कर लेंगे, अपनी शेप को चेंज कर लेंगे। बट जब आप हीट और प्रेशर को हटा दोगे तो ये वापस अपनी शेप में आ जाएंगे, ओरिजिनल शेप में। तो यहाँ पे आपको लिखा है they get soften with application of pressure and heat. Heat और प्रेशर लगाने से ये सॉफ्ट हो जाते हैं, बट ये अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाते हैं जब आप यहाँ से टेम्परेचर और प्रेशर हटा लेते हो, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कूलिंग करना। जैसा कि मैंने आपको कहा टेम्परेचर और प्रेशर बढ़ाने पर क्या हो रहा है कि ये वाला इस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, पर अब या तो आप टेम्परेचर प्रेशर हटा लो या फिर आप इसकी कूलिंग कर दो। कूलिंग करने से ये वापस अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया प्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक। कई तरह के थर्मोप्लास्टिक होते हैं जैसे पॉलीइथाइलिन, पॉलीप्रोपाइलिन, टेफ्लॉन, पीवीसी। तो पीवीसी का काम आता है मैन्युफैक्चर ऑफ ग्लव्स, ग्लव्स बनाने में, टेफ्लॉन गैस्केट और कोटिंग्स में, एंड पॉलीप्रोपाइलिन मिल्क में, रोप्स में, पॉलीइथाइलिन केबल, बकेट, पाइप्स। तो ये सब यहाँ पर थर्मोप्लास्टिक और उसके यूजेस दे रखे हैं। Now next is thermosetting. तो देखो थर्मोसेटिंग क्या होते हैं। थर्मोसेटिंग जो पॉलीमर होते हैं वो कुछ इस तरह से होते हैं। जैसे मान लीजिए ये थर्मोसेटिंग है और इस थर्मोसेटिंग पे मैंने हीट और प्रेशर अप्लाई कर दी। यहाँ पर मैंने हीट और प्रेशर जो है बढ़ा दिया, तो यहाँ पर एक इस तरह से स्ट्रक्चर बन जाएगी और जो ये स्ट्रक्चर बनेगी, ये जो स्ट्रक्चर बनेगी ये परमानेंट बन जाएगी। मतलब अगर आप हीट हटा भी दोगे, प्रेशर हटा भी दोगे, अगर आप इसका कूलिंग भी करा दोगे तो भी ये ओरिजिनल शेप में वापस नहीं आएगा। जबकि हमने देखा था थर्मोप्लास्टिक जो कि ओरिजिनल शेप में वापस आ रहा था, पर हम देख रहे हैं थर्मोसेटिंग। तो थर्मोसेटिंग ऐसे पॉलीमर होते हैं जो एक बार कन्वर्ट हो गए तो हो गए, ये इस फॉर्म में बन गए तो बन गए, ठीक है। ये रिजिड होता है, रिजिड स्ट्रक्चर होती है, हार्ड स्ट्रक्चर होती है ये जो बनी है। और ये बनी क्यों है, आपने टेम्परेचर और प्रेशर बढ़ा दिया था। तो हुआ क्या है, जो थर्मोसेटिंग पॉलीमर था ना, वो टेम्परेचर प्रेशर बढ़ाने से एक परमानेंट स्टेज में पहुंच गया। अगर आप इसकी अब कूलिंग भी करोगे तो भी कोई फायदा नहीं, इनको हटाओगे तो भी कोई फायदा नहीं, ये परमानेंट बन चुका है, ये एक रिजिड स्ट्रक्चर बन चुकी है। तो दीज आर द थर्मोसेटिंग जो कि चेंज नहीं होता। और उससे पहले देखा थर्मोप्लास्टिक जो कि इजीली चेंज हो जाता है, रीगेन हो जाता है अपने साइज और शेप को, ओरिजिनल वाली। तो प्लास्टिक के बाद यहाँ पर आपको inorganic दे रखे हैं जैसे ग्लास और ग्लास स्टील। तो आप सभी जानते हैं एक सुपर कूल्ड लिक्विड था जो मैंने आपको फिजिकल फार्मास्यूटिक्स में पढ़ाया था।
जो नहीं जानता कोई बात नहीं, इतना काम भी नहीं आएगा वो। देखो ग्लास क्या होता है। Glass container is widely used in our daily life. हम ग्लास को कितना यूज करते हैं डेली लाइफ में। It is composed of sand मतलब प्योर सिलिका, सोडा एश मतलब सोडियम कार्बोनेट, लाइमस्टोन मतलब कैल्शियम कार्बोनेट एंड कलेट। कलेट का मतलब ब्रोकन ग्लास। तो जो हमारा ग्लास होता है वो बना होता है प्योर सिलिका का, सोडा एश का, लाइमस्टोन का और क्यूलेट का। Cullet act as a fusion agent for whole mixture. ये क्यूलेट जो है किस तरह काम आएगी? ब्रोकन ग्लास के पीसेस, ब्रोकन ग्लास के पीसेस हमें as a we can say fusion agent काम आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कई तरह के आपको ग्लास दिखा रखे हैं, कुछ होते हैं सॉफ्ट, हार्ड, फ्लिंट, क्वार्ट्स। आपको सिर्फ नाम नाम याद रखना है। ग्लास में आपको लिखना है कि ग्लास को हम डेली लाइफ में काफी ज्यादा यूज करते हैं। ग्लास जो है सैंड से एंड सोडा एश से, लाइमस्टोन से और क्यूलेट से मिलके बनता है। कलेट यहाँ पर एक फ्यूजिंग एजेंट है, फ्यूजन एजेंट है। और ग्लास जो होते हैं वो कई तरह के होते हैं, जैसे सॉफ्ट, हार्ड, फ्लिंट और क्वार्ट्स। ओके, नाउ नेक्स्ट आपको दे रखा है ग्लास स्टील। तो ग्लास स्टील में क्या होता है? इट इज ए inorganic. यहाँ पर आप inorganic कर लीजिएगा, this is inorganic. Okay, it is an inorganic product of fusion. It is cooled to rigid condition without crystallizing. साथ ही साथ ये जो ग्लास स्टील होते हैं, ये ग्लास स्टील काफी अच्छा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। It is an inorganic product of fusion. It is cooled to rigid condition without crystallizing. They are used in heavy vessels. कहाँ पे यूज्ड होते हैं? हैवी वेसल्स में यूज्ड होते हैं और इनका अच्छा रेजिस्टेंट होता है हर तरह के एसिड के खिलाफ। कोई भी एसिड आकर इसको डैमेज नहीं कर सकता। ग्लास स्टील के बाद बहुत अच्छा रेजिस्टेंस पावर होता है। This is suitable in case of transparent pipe also. Transparent pipes के केस में भी ग्लास स्टील जो है काफी सुटेबल होता है। तो ये था हमारा ग्लास और ग्लास स्टील। ये हमने देखा क्लासिफिकेशन, जिसमें हमने देखा कौन-कौन से मटेरियल यूज करेंगे मेटल एंड नॉन मेटल में। अब आपका लास्ट टॉपिक बचता है और वो लास्ट टॉपिक काफ़ी इजी है, जो भी आपने लेक्चर में सुना है वही सब आपको बताना है। ये है मटेरियल हैंडलिंग, मतलब जो भी हमने इक्विपमेंट बना लिया है अब उस इक्विपमेंट को हमें किस तरह से हैंडल करना है, उसकी क्लीनिंग अच्छी करनी है, उसका स्टरलाइजेशन अच्छे से करना है, उसमें इस तरह के मटेरियल यूज़ करने हैं जिससे वो ख़राब ना हो। तो हैंडलिंग करनी है। हैंडलिंग किस तरह से करेंगे? उसकी स्टोरेज प्रॉपर रखो, उसमें मॉइस्चर कंटेंट ना होने दो, उसमें वाटर को ना रुकने दो, वाटर रुकेगा जंग लगेगी। जो भी आपने इक्विपमेंट में मटेरियल यूज़ किया है वो अच्छी क्वालिटी का करो। हैंडलिंग करनी है। अब हैंडलिंग कब आप करोगे? हैंडलिंग आप करोगे बनाते टाइम, मैन्युफैक्चर के दौरान, फिर स्टोरेज के दौरान, या फिर आपको ट्रांसपोर्टेशन करना है तो उस दौरान। तो बनाते दौरान, रखने दौरान और ट्रांसपोर्टेशन के दौरान आपको प्रॉपर ध्यान रखना होगा, मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, पैकेजिंग के दौरान और उस इक्विपमेंट के ट्रांसपो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान।
तो देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि material handling is the art and science, एक कला है, ठीक है। पैकेजिंग करना, उसकी स्टोरिंग करना, उसको मैन्युफैक्चर करते टाइम हमें सब चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। मटेरियल कौन सा यूज्ड हो रहा है, जो मेटल है वो कैसा यूज्ड हो रहा है, वहाँ पर जंग लगने के कितने चांसेस है, कवरिंग करी नहीं करी, अगर हमने जो इक्विपमेंट बनाया उसमें ड्रग हमने लोड किया तो क्या वो ड्रग हमारे इक्विपमेंट के साथ छेड़छाड़ तो नहीं कर रहा, या फिर ये इक्विपमेंट हमारी ड्रग को ख़राब तो नहीं कर रहा, या फिर ये इक्विपमेंट जल्दी ख़राब तो नहीं हो रहा, या फिर इस इक्विपमेंट में पानी तो नहीं रह गया, क्योंकि पानी की वजह से फिर मेटल वाले जो भी अंदर एलिमेंट हो गए वो ख़राब हो जाएंगे। साथ ही साथ इसकी क्लीनिंग सही से हो रही नहीं हो रही, आसानी से क्लीनिंग हो रही नहीं हो रही इक्विपमेंट की, इक्विपमेंट जो है हमारा स्टेराइल है कि नहीं, क्योंकि नॉन स्टेराइल होगा तो दिक्कत आएगी, वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ हमें देखनी है, प्रॉपर हैंडलिंग हमें करनी है हमारे इक्विपमेंट की, प्रॉपर हैंडलिंग करनी है, उसको टाइम टाइम पे चेक करना है, उसको टाइम टाइम पे हमें केयर करनी है, उसकी प्रॉपर वॉशिंग करनी है, प्रॉपर स्टरलाइजेशन करना है, वही सब बातें हैं। तो ये जो भी पॉइंट्स मैंने बोले इनको आपको पॉइंट्स बना के लिखना है कि हैंडलिंग एंड स्टरलाइजेशन एंड पानी नहीं रहना चाहिए अंदर, वाटर ड्रेनेज कंप्लीट होना चाहिए, इक्विपमेंट के मटेरियल अच्छे होने चाहिए। अगर आप ये सब हैंडलिंग करोगे ना, तो जैसे मान लीजिए आप कोई ईयरफोन खरीद कर लाए मार्केट से, तो फिर उसका आप बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हो क्योंकि वो बहुत महंगे हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, तो जितना आप ध्यान रखोगे वो उतना ही अच्छे से चलेंगे। अगर आप उसे ऐसे फेंक रहे हो इधर उधर, उसकी प्रॉपर स्टोरेज नहीं रख रहे, उसको कहीं भी रख दे रहे हो, रख के भूल जा रहे हो, उस पर पानी लगा रहे हो या फिर उस पर गीले हाथ से आप यूज़ कर रहे हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, ईयरफोन जो है ख़राब होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ठीक उसी तरह से आपको भी प्रॉपर केयरिंग करनी होगी आपके इक्विपमेंट की। जैसे मान लीजिए आपने इक्विपमेंट बनाया, अब आपने चाहे साइज रिडक्शन के लिए बनाया, सेपरेशन के लिए, डिस्टिलेशन के लिए, एवापोरेशन के लिए, फिल्ट्रेशन के लिए, सेंट्रीफ्यूगेशन के लिए, आपने किसी के भी लिए इक्विपमेंट बनाया तो उस इक्विपमेंट की स्टोरेज आपको प्रॉपर रखनी है। उस इक्विपमेंट में वाटर ड्रेनेज system प्रॉपर होना चाहिए, मतलब पानी जो है इक्विपमेंट से सारा बाहर आ जाए, अंदर ना रहे, क्योंकि अंदर रहेगा तो प्रॉब्लम हो सकती है, कोरोजन हो सकता है। उसकी प्रॉपर क्लीनिंग, प्रॉपर स्टरलाइजेशन, ये सब कुछ आपको पॉइंट बना के लिखना है। और अगर आप ये सब करेंगे तो इन सब के करने से क्या होगा कि आपका इक्विपमेंट जो है वो लंबे टाइम तक चलेगा, उसका एक्शन भी अच्छा रहेगा और वो ड्रग के साथ छेड़छाड़ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि इक्विपमेंट एकदम नया है, एकदम सही है, एकदम अच्छे से काम कर रहा है, चाहे वो दो साल पुराना भी हो जाए। तो प्रॉपर क्लीनिंग करने से, प्रॉपर स्टरलाइजेशन करने से, प्रॉपर वाटर ड्रेनेज करने से, प्रॉपर स्टोरेज से आपका जो इक्विपमेंट है वो सही रहेगा और इक्विपमेंट का आप लॉन्ग टाइम तक यूज कर सकते हैं और वो आपके ड्रग को भी खराब नहीं करेगा या ड्रग के साथ भी रिएक्ट नहीं करेगा, क्योंकि उसकी आपने प्रॉपर क्लीनिंग करी है, प्रॉपर स्टरलाइजेशन किया है। तो यही आपको बताना है कि इंपॉर्टेंस क्या है, उसके फंक्शंस कंट्रोल में रहेंगे, ठीक है, और इफेक्टिवनेस बढ़ेगी, और कॉस्ट रिड्यूसिंग होगा। कॉस्ट रिड्यूसिंग कैसे होगा? बार बार आपको बनाना नहीं पड़ेगा, तो आपके लिए कैसा हो जाएगा? कॉस्ट रिड्यूसिंग। तो यही सारे पॉइंट्स आपको इसमें लिखने हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। यहाँ पर इस पॉइंट में मैं आपको कहूँगा थोड़ी लैंग्वेज अजीब सी है, तो जो भी मैंने आपको पॉइंट बोले हैं आपको वो वाले पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। मैंने आपको सारे बोल के सुना दिए। नाउ ये था आपका टॉपिक मटेरियल हैंडलिंग, और उससे पहले पढ़ा हमने डिफरेंट टाइप्स, जैसे non metal metals, material used for construction. So I hope आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो प्लेलिस्ट की लिंक मैंने आपको यहाँ पे दे रखी है, ये प्लेलिस्ट आपको शो हो रही होगी। एंड सब्सक्राइब का बटन यहाँ पर है, do subscribe for more. Have a nice day, thank you.